अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हमारे सबक का उन्वान है कि आप सुबह उठते ही जो चीज़ें देखते हैं उनके नाम लिखें। तो हम रात को सोते हैं, सुबह जब सूरज निकल आता है तो हम आ, अपने कमरे में इर्द गिर्द नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे कमरे में कौन सी चीज़ें हैं, उन्हें उर्दू में क्या कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो सबसे पहले तो ये है खिड़की, इसको इंग्लिश में window कहते हैं, window जो W I N win D O W dow, लेकिन हम जब इसको प्रोनाउंस करते हैं तो आखिर में डब्ल्यू जो है वो साइलेंट हो जाता है। तो खिड़की उर्दू में और इंग्लिश में window. फिर हमें खिड़की से बाहर क्या नज़र आता है? सूरज। सूरज को इंग्लिश में sun कहते हैं। और फिर हो सकता है आपके घर में बिल्ली भी हो, आपको अल्लाह की बनाई मखलूक बिल्ली भी नज़र आती है, बिल्ली को इंग्लिश में cat कहते हैं। उसके बाद आपको पौधे भी नज़र आ सकते हैं, हो सकता है आपने घर में कोई पौधा लगाया हो खिड़की के बाहर, गमले में भी पौधा हो सकता है और वैसे भी। और पौधे को इंग्लिश में कहते हैं plant, P L A N T plant. फिर अल्लाह ताला ने आपको आंखें दी हैं, आपने कभी सोचा कि कितनी बड़ी नेमत है? ये सारी चीज़ें जो हम देखते हैं ये अपनी आंखों से देखते हैं, तो हमें अल्लाह की नेमतों का शुक्रगुजार होना चाहिए कि किस तरह से हम बहुत सारे रंगों की पहचान करते हैं, बहुत सारी चीज़ों की, उनकी जसामत कितनी है, वो छोटी हैं बड़ी हैं, तो नेम अल्लाह की नेमत आंखें, आंखों को इंग्लिश में आईज़ कहते हैं। उसके बाद खिड़की के ऊपर एक पर्दा लगा होता है, अगर रोशनी ज़्यादा आ रही हो तो हम आगे कर देते हैं, रोशनी रुक जाती है और इसको पीछे हटा देते हैं। तो पर्दे को इंग्लिश में curtain कहते हैं, curtain. उसके बाद हो सकता है आपके कमरे में एक lamp भी पड़ा हो, lamp को हम इंग्लिश में भी lamp कहते हैं और उर्दू में भी lamp कहते हैं। और फिर एक bed के साथ एक संदूक या तपाई पड़ी होती है जिसको इंग्लिश में chest of drawers कहते हैं। तो ये chest of drawers जो है ये छोटे साइज़ का भी हो सकता है, इसमें दराज होते हैं और अपनी आप अहम चीज़ें इसमें रखते हैं, या ये chest of ड्रॉर जो है छोटी अलमारी भी हो सकता है, इसको अलमारी भी कहते हैं। तो chest of drawers संदूक या अलमारी छोटे साइज़ की और बड़े साइज़ की भी हो सकती है। फिर जो है bed होता है जिसके ऊपर हम सोते हैं, bed के ऊपर तकिए रखे होते हैं जिनको पिलोज कहते हैं, और इसके ऊपर एक रज़ाई भी होती है जिसको क्विल्ट कहते हैं। ठीक है, bed पलंग।
फिर हो सकता है आपने कमरे में अपनी cap लटकाई हो, जिसको उर्दू में टोपी कहते हैं, और सर्दियों के मौसम में आपका coat भी लटका हो। coat को भी उर्दू में भी coat कहते हैं और इंग्लिश में भी coat कहते हैं, जो कि हम सर्दी से बचने के लिए अपने कपड़ों के ऊपर पहनते हैं। तो उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करें। इसके अलावा भी आपके इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं उनके लिस्ट बनाएं। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में।